अस्सलामुअलैकुम, मैं जुलेखा अरफात जुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा हरे मसाले वाला भेजा। बहुत ही झटपट मज़ेदार, घर पर आसानी से बनता है और रेस्टोरेंट में क्या ही खाया होगा, एकदम डिफरेंट चीज़ बन रही है, बनाएं और खाएं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मसाला हरा वाला भेजा बनाते हैं। चलिए, भेजे के सालन या भेजे की आइटम के अंदर भेजा साफ करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ दो भेजे आप देख सकते हैं। ये जो ऊपर की नर्व है ना, इस समय आप निकाल पाएँ तो बेशक निकाल लीजिए, कुछ भी बोनी पार्ट रहे तो वो भी निकाल कर फेंक दीजिए। साइड पर मैंने पानी लिया है, बॉईल करने रखा है। इसमें एक टेबल स्पून सिरका डाल दीजिए। अच्छा बॉईल हो जाए तो ये दोनों भेजे डाल दीजिए अच्छे से धोकर, और इसे उलट पलट एक दो बार करें और इसे तकरीबन चार पाँच मिनट तक पकने दीजिए। जब चार पाँच मिनट हो जाइए, देखिए ऊपर है ना इस तरीके से फेस आ रहा है, ये जो इम्प्योरिटीज़ है तो ये मैं हटा देती हूँ। और ये जब चार पाँच मिनट हो जाते हैं तो ये भेजे को निकाल लीजिए और साइड पर रख दीजिए। और जो ऊपर का जो पानी है ना, मैं पहले उसे पहले ऐसे ही निकाल देती हूँ हमेशा, और उसके बाद जो बचा हुआ नीचे भेजे के जो आप देख सकते हैं छोटे छोटे टुकड़े हैं, तो उसे मैं फिर से छान लेती हूँ। तो पहले पानी फेंक देती हूँ और फिर भेजे को मैंने यहाँ छान लिया, तो आप देख सकते हैं छोटे छोटे टुकड़े मिले। अब इसे हल्का ठंडा हो जाने दीजिए। जब ठंडा हो जाए तो इसके ऊपर ये जो रग है, जिसे आप नर्व कहते हैं, जो भी कहते हो, ये निकालते जाएं। इस कदर आप चाहें तो हाथों की मदद से या फिर आप चाहें तो टूथपिक से भी निकाल कर इसे बहुत अच्छे से इस कदर क्लीन कीजिए और इसे साइड पर रख दीजिए। अब इस समय आप चाहें तो पीसेस करना चाहें तो कर सकते हैं, यूजुअली मैं नहीं करती क्योंकि एज it is ये देख सकते हैं आप अच्छे खासे पीसेस तो हुए पड़े हैं। अब आप चाहें तो और बारीक पीस करना है कर लीजिए आपके हिसाब से। भेजे को साइड पर रख दीजिए। अब हम एक हरा मसाला बना लेते हैं। तो हाथ में आपने देखा कितना टाइटली पैक कोतमीर यानी कि हरा धनिया धोया हुआ मैंने डाला है इसमें। मिक्सर जार के अंदर आधा छोटे चाय का चम्मच साबुत जीरा, मैं तीन हरी मिर्चियां डाल रही हूँ, अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं आप। और मेरे पास थोड़ा सा सूखा हुआ पुदीना है, मैं वो डाल रही हूँ थोड़ा सा। आप पुदीने के पत्ते हो तो आप पुदीने के पत्ते डाल सकते हैं। मैं चार पाँच आइस यानी कि बर्फ़ डाल रही हूँ। थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और इसे बहुत अच्छा पीस लीजिए और इसे साइड पर रख दीजिए। अब एक फ्राई पैन या कढ़ाई लीजिए, उसके अंदर मक्खन थोड़ा डाल दीजिए, दो तीन टेबलस्पून जितना, थोड़ा सा तेल में डाल देती हूँ और इसे पिघलने दीजिए। पिघल जाए तो यहाँ पर आधा छोटा चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर इसे बहुत अच्छे से रोस्ट कर लीजिए, भून लीजिए। आपने तब तक भूना जब तक अदरक लहसुन के कच्चेपन की खुशबू नहीं चली जाती। अब वो हरा मसाला हमने जो पीस कर रखा है वो सारा डाल दीजिए और इसे बार बार चलाते हुए एक से दो मिनट तक भून लीजिए। चूल्हा मैं मीडियम आंच कर देती हूँ। चुटकी भर नमक या स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए। वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर डालकर एक से दो मिनट तक इसे भून लीजिए मीडियम आंच पर। जब एक से दो मिनट हो जाए, यहाँ पर साइड पर मैं मिक्सर जार के अंदर वन फोर्थ कप डाल के रखी हूँ पानी, उसे चलाकर मैं इसमें डाल देती हूँ और इसे डालकर मैं मीडियम आंच पर ही चूल्हा रख रही हूँ और इसे बार बार चलाते हुए एक से दो मिनट तक फिर से भूनने दीजिए सो दैट थोड़ा सा थिक हो जाए। हल्का सा जब आपको लगे कि थिक होने लगा है और अच्छा उबाल आ चुका है, ये जो हमने पानी डाला है इसमें, तो हमने जो भेजा साइड पर रखा है ये डाल दीजिए बॉईल करा हुआ। और आप चाहें तो इस समय स्पैचुला की मदद से भेजे को पीसेस कर सकते हैं, बट मुझे ऐसे भेजा अच्छा लगता है, थोड़ा सा बड़ा छोटा ऐसी साइज़ का हम बहुत अच्छा लगता है, हम इंजॉय करते हैं। तो मैंने इसमें डाल दिया। अब एक मिनट या आधे मिनट तक ये भेजे को मीडियम आंच पर फ्राई कीजिए मसाले में। जब आधा एक मिनट हो जाए, चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच और इसे ढक कर चार पाँच मिनट तक पकने दीजिए, या तब तक पकाएं जब तक तेल नहीं छूट जाता। जब चार पाँच मिनट हो जाए, ये देख सकते हैं आप अच्छा खासा तेल छूट चुका है। अब आपको लग रहा है कि ये ग्रेवी ज़्यादा लग रही है तो आप सुखा दीजिए मीडियम या फास्ट आंच कर कर, पर मुझे परफेक्ट लग रही है तो मैं चूल्हे को कर देती हूँ बंद। ये बन गया हमारा बढ़िया सा मज़ेदार सा लजीज हरा मसाले वाला भेजा। आप देख सकते हैं कितना क्विक और झटपट भी बना है और बहुत ही डिलीशियस भी है। इसमें एक से दो पॉइंट सिर्फ आपने याद रखनी है। हरी मिर्ची अपने स्वाद अनुसार डालिए, ग्रेवी आप आपके हिसाब से एडजस्ट कीजिएगा। और तीसरी बात यह है कि जब आप रग निकालते हैं, नर्व्स निकालते हैं बॉईल करने से पहले और बॉईल करने के बाद, आप दोनों टाइम निकाल सकते हैं, या फिर दोनों में से एक टाइम यानी कि बॉईल करने से पहले निकाल लीजिए या बॉईल करने के बाद निकालिए जो ऊपर की नर्व्स है भेजे की, लेकिन निकालना बहुत इंपॉर्टेंट है, वो बहुत ज़रूरी है। वो स्टेप बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा और बहुत अच्छे से क्लीन कीजिएगा। मैंने एक और डिफरेंट स्टाइल का भेजा मेरे चैनल पर बनाकर अपलोड किया, आप लोग के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर ये रेसिपी बनाए तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए इस वाले वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगे अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।